अगर आप कम पानी पीते हैं तो यह खबर आपके लिए ही है। एक हेल्थ रिपोर्ट के मुताबिक शरीर में पानी की कमी होने से स्ट्रोक का खतरा रहता है। रिपोर्ट के अनुसार डिहाइड्रेशन स्ट्रोक का खतरा बढ़ा देता है। एक रिसर्च के अनुसार हर दिन कम से कम पाँच गिलास पानी पीने से स्ट्रोक का खतरा तिरपन प्रतिशत तक कम हो जाता है। अगर किसी में स्ट्रोक के लक्षण पाए जाते हैं तो यह सुधार कर सकता है। कम पानी पीने से कई और भी नुकसान होते हैं। एक्सपर्ट की तरफ से एक रिपोर्ट बनाया गया है, जिसमें बताया गया है कि स्ट्रोक की समस्या से परेशान लोगों को अगर पानी की कमी हो जाए तो गंभीर स्वास्थ्य का खतरा चार गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि डिहाइड्रेशन से रक्त वाहिकाओं में एंडोथेलियल काम में रुकावट पैदा हो सकती है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन रुक सकता है और स्ट्रोक या Heart Disease का खतरा बढ़ सकता है। अगर शरीर में पानी की कमी रहती है तो हाइपोवॉलेमिक शॉक भी होने का खतरा रहता है। यह काफ़ी गंभीर और जानलेवा हो सकता है। Body में पानी की कमी की वजह से ब्लड प्रेशर लो हो सकता है और शरीर में Oxygen की कमी हो सकती है, जिससे दिक्कतें बढ़ सकती हैं। बहुत गर्म जगह जाने पर इसका खतरा ज़्यादा देखा जाता है। गर्मी के मौसम में हीट स्ट्रोक की समस्या का सबसे बड़ा कारण डिहाइड्रेशन है। ज़्यादा Excercise और ज़्यादा पसीना आने से शरीर में पानी की कमी हो जाती है। अगर इसी अनुपात में पानी न पिया जाए तो हीट स्ट्रोक होने का खतरा रहता है। ऐसे में उल्टी, लो ब्लड प्रेशर जैसी समस्याएं हो सकती हैं। कई बार तो स्थिति जानलेवा भी हो सकती है। अगर आप लंबे समय तक पानी नहीं पीते हैं और शरीर में डिहाइड्रेशन की समस्या है तो किडनी की पथरी और किडनी फेल होने का जोखिम भी हो सकता है। शरीर में पानी की कमी का सबसे ज़्यादा खतरा किडनी को रहता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड का सेवन करना चाहिए।